उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण का मतदान हुआ है, जहां 9 जिलों की 55 सीटों पर वोटिंगकी गई है। इस बीच समाजवादी पार्टी ने एक बड़ा आरोप लगाते हुए चुनाव आयोग से शिकायत की है, जिसमें अखिलेश यादव का आरोप है कि सहारनपुर जिले में विधानसभा क्षेत्र एक की बेहट की बूथ संख्या 170 पर साइकिल का बटन दबाने पर वीवीपैट में कमल की पर्ची निकल रही है। इसके अलावा यह भी आरोप लगाया कि बूथ संख्या 377 पर वोट डालने वाली जिन महिलाओं को कम दिखता है या बिल्कुल नहीं दिखता, इस वजह से मतदान अधिकारी उनका वोट खुद डाल रहे हैं। वहीं बूथ संख्या 403 पर मुस्लिम वोटरों को वापस भेजा जा रहा है। उन्हें कहा जा रहा है कि आपके वोट डल चुके हैं। इसी बीच समाजवादी पार्टी ने चुनाव आयोग से निष्पक्ष मतदान कराने की अपील की है। सपा ने ट्वीट करते हुए आरोप लगाया है कि सहारनपुर जिले की विधानसभा बेहट एक बूथ नंबर 127 पर भाजपा के कार्यकर्ता फर्जी वोटिंग करा रहे हैं। चुनाव आयोग से संज्ञान लेकर कार्रवाई करने की मांग की है। साथ ही सपा ने यह भी आरोप लगाया है कि रामपुर विधानसभा सैंतीस के बूथ संख्या दो सौ नवासी, तीन सौ ग्यारह को कैप्चर कराने की कोशिश की जा रही है। चुनाव आयोग और जिला प्रशासन तत्काल हस्तक्षेप करते हुए निष्पक्ष और भयमुक्त चुनाव कराने की कृपा करे। साथ ही मुरादाबाद ग्रामीण विधानसभा 27 बूथ संख्या 417 पर भी साइकिल निशान का वोट देने के बाद पर्ची कमल की निकल रही है। सपा ने गंभीर आरोप लगाते हुए कहा कि चुनाव आयोग और जिला प्रशासन संज्ञान लेकर निष्पक्ष, पारदर्शी और भयमुक्त चुनाव सुनिश्चित करें।